आपको भारत के उप्राष्ट्रपती बनने पर देश के दूसरे उच्छ सम्विधानिक पदपर आसीन होने पर और राज्य सभा के सभापती बनने पर हार्दिक बधाई और शुबकामनाई आपके विक्तित के बारे में आपके अनुभव के बारे में आपकी इस देश की समस्याओं की लोगों की अकांक्षाओं की पहचान के बारे में प्रधान मंत्री से लेकर विपक्ष के नेताओं ने सब सजस्यों ने बात कही ये हर्ष की बात है कि आज पीट पर आपासीन है और आपको हर पक्ष का अनुभव है और आप दूसरे ऐसे व्यक्ति हैं जहां बड़ी महान विभूति है इस पीट पर रही है जो एक बड़े राष्ट्रिय दल के अध्यक्ष रहे है डॉक्टर शंकरद्याल शर्मा पहले यहां आसीन हुए जो भारती राष्ट्रिय कॉंग्रिस के लंबे समय तक अध्यक्ष रहे आप भारती जनता पार्टी के अध्यक्ष रहे बंतरी रहे यह अनुभव आपके पास है इस सदन में दोनों तरफ कुछ लोग है जिनको यहां से वहां जाने का वहां से जाने का फिर यहां से वहां जाने का अनुभव है इसलिए शासन प्रशासन और चुनौतियों को समझते हैं और आप उन में से एक ऐसे अनुभवी व्यक्ति हैं जिनको यह हर पक्ष का एक अनुभव रहा है यह सही है कि हमारे लोकतंतरात्मक पंथनिरपेक्ष गणराज्यकी सबसे बड़ी शक्ति है विचारों का आदान प्रदान और सदन के अंदर वाद और विवाद जहां कई दलों का प्रजतंत्र हो संसदिय प्रणाली हो सही माने में विचार धाराएं और विचार दृष्टी कोण अलग-अलग होना अनिवार्य है पर जहां धारा अलग हो मुख्य धारा एक है वो मुख्य धारा भारत की है वे पक्ष और प्रतिपक्ष मुझे कहना देखने में ये लगता है और वास्विक्ता भी यही है कि नदी के दो किनारों की तरह है नदी का पानी उधारा प्रवाह वो बहता रहता है ये दो किनारे जरूरी है वरना नदी ना हो ना नदी का प्रवाह रहे पर उसके साथ वो नदी जाकर एक सागर में जरूर मिलती है और हमारे देश की प्रज़तंत्र की जो नदियें चलती है अलग-लग सोच की अलग-लग विचार की वो एक ही महासागर में जाकर मिलती है जो भारत राश्टर है इसको हमको सबको ये जानकारी है इस बात की इसलिए मैं कहूंगा कि जहां आप से हमारी ये उमीद कि अब आप जहां देश पंथ निर्पेक्ष है आप भी पक्ष निर्पेक्ष हो गए अब वहाँ पर बैठ कर आप स्वेयम इस बात की पहचान रखते हैं जो आपने कहा भी है ये उप्युक्त होगा कहना आज कि हम जो भगवान का रख लेकर चलते हैं देवताओं का रख तो देवता का रख एक चक्र पर नहीं चलता दो चक्र दो पहिये अवश्चक होते हैं इसलिए प्रजा तंत्र के रख के भी दो पहिये हैं सरकार और विपक्ष तो दूसरा पहिया भी उतना मजबूत रहे ये हमारा आपसे आग रहे है आप वहां थोड़ा कम देखें इधर थोड़ा ज्यादा आपको सहयोग और संबान तो पूर्ण मिलेगा और जो आपका निरणे होगा उसको भी हम स्विकार करेंगे और छोटी छोटी लखीरें मैं कई बार देखता हूँ आज एक टिपनी हुई किस तर गिर गया है चर्चा का पर गतिरोध और व्यवधान के बाद भी हमने देखा है हाल में पिछले कुछ बर्षों के अंदर कई विशे ऐसे आए हैं जिस पे इस सदन ने चर्चा का स्तर बहुत उंचे लेकर गएं इसी सत्र में भी पहले सत्रों में भी और हम आशावान हैं कि कई विशे ऐसे आएंगे जो जनता से संबंदित हैं उस पर उसी तरह से चर्चा होगी और एक सदस्य के रूप में कहूंगा अंत में कि ये हम को सब को समझना है ये देश सांजा है विरासत सांजी है इसलिए जब सदन का आरंभ होता है सत्र का तुराश्टर गान होता है और जब अंत होता है तुराश्टर गीत होता है हम जनगन मंद से आरंभ करते हैं बंदे म नारा जाय हिंद है जो सुभास चंद्र बोस का दिया हुआ है और भारत मां के हम सब लोग सपूत और सपुत्रिये हैं उसी को समझ कर हमारी सोच इस पक्ष की उस पक्ष की ये बड़ी सपष्ट है आज का दिन एक ऐसा है कुछ बात कहना कुछ विचार विक्त करना जरूरी हो कि जब तक कहीं न कहीं मतबेद और आदान प्रदान नहीं होगा तो फिर वो जो जीवन होता है प्रजातंत्र का वो जीवन जो दिखना चाहिए वो हमेशा दिखता रहेगा यही आशा के साथ शुब कामना है आप आनन जी